हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो एलईडी बल्ब के ड्राइवर हैं, इस तरह के यूनिवर्सल ड्राइवर इस समय मार्केट में बहुत ज़्यादा यूज़ किए जा रहे हैं। तो इस ड्राइवर को सभी लोग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन इसको प्रॉपर तरीके से कैसे यूज़ करना है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। ये जो ड्राइवर है, ऐसा कहा जा रहा है और कुछ यूट्यूब पे वीडियोज़ भी पड़े हैं जो कि इसके संबंध में है, और उनमें ऐसा बताया गया है कि इसको आप किसी भी एलईडी बल्ब में यूज़ करेंगे तो वो एलईडी बल्ब जो है प्रॉपरली वर्क करने लगेगा। तो यहाँ पे मैं आपको दो चीज़ें पहले समझा देता हूँ कि एक एलईडी बल्ब है, उसको हमने ग्लो करा दिया यानी वो जलने लगा, और दूसरी जो चीज़ है वो आप समझिए कि एक एलईडी बल्ब है, उसको हमने ये ड्राइवर लगाया तो क्या वो प्रॉपरली ग्लो कर रहा है यानी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो प्रॉपरली वर्क करना और वर्क करना, इसमें अंतर है। तो यही चीज़ जो है इसको आपको समझना है। और इस ड्राइवर को किसी एलईडी बल्ब में आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपका एलईडी बल्ब है सेवन वाट या नाइन वाट का, आपके पास रिपेयरिंग के लिए आया है, तो आप उसको रिपेयर करने के लिए क्या इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वही एलईडी बल्ब आपका कोई रिपेयर होने के लिए आपके पास आता है पंद्रह वाट या अठारह वाट या बीस वाट या पच्चीस, तीस, चालीस वाट का, तो क्या आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो भ्रम है कि आप इसको सभी जगह यूज़ कर सकते हैं, इस चीज़ को हम इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करेंगे कि क्या इसको सभी जगह यूज़ किया जा सकता है। तो ये ड्राइवर पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। एक ये ड्राइवर है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यूनिवर्सल ड्राइवर है, इसमें एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर लगा है। इसको हम हटाते हैं यहाँ से, तो आप इसके नीचे देखेंगे कि एक ब्रिज रेक्टिफायर और एक ये ड्राइवर आईसी लगी हुई है। यहाँ पे एक सेंस रेजिस्टेंस लगी है और ये इंडक्टर लगा है, पीछे साइड कुछ नहीं लगा है। तो यहाँ पे ये एक ड्राइवर हो गया। दूसरा ड्राइवर आप यहाँ पे देख पाएंगे, ये भी यूनिवर्सल ड्राइवर है और इसमें आप देख पाएंगे दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर है और यहाँ पे ब्रिज है, एक ड्राइवर आईसी है और यहाँ पे सेंस रेजिस्टेंस जो है ये हमको देखने को मिल रही है, यहाँ पे लगी है। तो इस तरीके से इसमें भिन्नता क्या है, इसमें एक इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर एक्स्ट्रा दिया है। ऐसे ही और भी ड्राइवर हैं, यहाँ पे दो ड्राइवर और हैं, इनको भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये ड्राइवर उनसे कैसे भिन्न है। इसमें आप देखेंगे कि इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर जो है दो दिए हुए हैं, एक ये और एक ये। साथ ही आप देख पाएंगे ड्राइवर आईसी दी है, ब्रिज रेक्टिफायर दिया है, एक सेंस रेजिस्टेंस दी है, यहाँ पे एक ये आप देख पा रहे हैं ये इसका फास्ट रिकवरी डायोड दिया है, यहाँ पे एक एमओवी और एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस दी है। तो यहाँ पे कंपोनेंट जो है कुछ ज़्यादा हो गए, एक एमओवी, एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस और एक ये फास्ट रिकवरी डायोड जो है इसमें ज़्यादा दिया हुआ है। साथ ही इस वाले ड्राइवर में भी आप देखेंगे कि दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर इसमें दिए हुए हैं, ब्रिज दिया हुआ है, ड्राइवर आईसी दी है, सेंस रेजिस्टेंस दी है और एक फास्ट रिकवरी डायोड दिया है, एक यहाँ पे एमओवी और एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस दी है। तो यहाँ पे ये ड्राइवर और ये वाला ड्राइवर ये लगभग सेम है, इनमें कोई अंतर नहीं है और वो ड्राइवर में मैंने आपको अंतर बता दिया है। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन जो है वो आपका क्लियर कर देता हूँ। मैं चारों ड्राइवर जो है हाथ में ले लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा सा समझ में आ सके। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये चारों ड्राइवर जो हैं ये यूनिवर्सल ड्राइवर हैं और इनका जो आउटपुट करंट है, अब यहाँ पे आउटपुट करंट की बात हम कर रहे हैं, इसको आप थोड़ा सा ध्यानपूर्वक समझें कि ये जो ड्राइवर है इनका आउटपुट करंट जो है वो हंड्रेड मिली एम्पियर होता है। तो यहाँ पे इस तरह के ड्राइवर हम जिस एमसीपीसीबी में इस्तेमाल करेंगे वो हंड्रेड मिली एम्पियर की होनी चाहिए। अगर हंड्रेड मिली एम्पियर से ज़्यादा की है तो ये ड्राइवर जो है केवल हंड्रेड मिली एम्पियर ही देगा, इससे ज़्यादा नहीं देगा, तो वो आपकी एमसीपीसीबी प्रॉपरली ग्लो नहीं करेगी, वो आपका एलईडी बल्ब प्रॉपरली ब्राइटनेस नहीं देगा। तो ये चीज़ आपको समझ लेना है। अब यहाँ पे मैं इसको बताऊंगा कि आपको किसमें यूज़ करना है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि एक एमसीपीसीबी ये है नाइन वाट की, वन वाट एसएमडी वाली एम है ये, और इसमें नाइन एस एम डी है, नाइन एस एम डी है तो ये नाइन वाट हो गई। यहाँ पे नाइन एल ई डी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये एक वाट की एसएमडी और नाइन एसएमडी तो नाइन वाट, ये सारी एसएमडी आपस में सीरीज में है, तो सीरीज में है। और ये एक वाट वाली जो एसएमडी होती है ये हंड्रेड मिली एम्पियर करंट जो है कंज्यूम करती है। तो यहाँ पे ये हंड्रेड मिली एम्पियर वाली एमसीपीसीबी हो गई। आप यहाँ पे दूसरी देख पाएंगे एमसीपीसीबी, ये जो एसएमडी इसमें लगी है ये सिक्स वोल्ट की एसएमडी है। साथ ही इसमें जो एम्पियर चाहिए इसको मिली एम्पियर करंट चाहिए, वो डेढ़ सौ मिली एम्पियर करंट चाहिए। जब आप डेढ़ सौ मिली एम्पियर करंट इसको देंगे तो ये वन वाट जो है ये कंज्यूम करेगी पावर। तो यहाँ पे इस तरह की एमसीपीसीबी को आपको ड्राइव करने के लिए ड्राइवर जो है डेढ़ सौ मिली एम्पियर का चाहिए। तो ये जो यूनिवर्सल ड्राइवर है इस तरह के एमसीपीसीबी में काम तो करेगा, लेकिन प्रॉपरली ये एमसीपीसीबी जो है ब्राइटनेस नहीं देगी, यानी कम ब्राइटनेस देगी। इसी तरीके से यहाँ पे एक एमसीपीसीबी है जो कि पंद्रह वाट की है, ये बारह वाट की थी, ये पंद्रह वाट की है। इसमें भी आप एसएमडी देखेंगे, दो सेमीकंडक्टर हैं, यानी सिक्स वोल्ट की एसएमडी है, वन वाट वाली डेढ़ सौ मिली एम्पियर करंट जो है इसको चाहिए। तो डेढ़ सौ मिली एम्पियर इसको ये ड्राइवर नहीं दे पाएगा, तो प्रॉपरली ब्राइटनेस जो है वो नहीं आएगी। इसको डेढ़ सौ मिली एम्पियर वाला ही ड्राइवर ड्राइव करने के लिए चाहिए। आप यहाँ पे देख पाएंगे ये कुछ एमसीपीसीबी है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये एमसीपीसीबी जो है इनमें भी जो एसएमडी लगी है वो वन वाट की है और हंड्रेड मिली एम्पियर की है, लेकिन यहाँ पे तीन तीन एसएमडी के ग्रुप हैं जो कि आपस में सीरीज में है। तो तीन एसएमडी आपस में पैरेलल हैं, उसके बाद अगली तीन पैरेलल हैं, उसके बाद अगली तीन पैरेलल हैं, सभी एक दूसरे से सीरीज में जुड़ी हुई हैं। तो यहाँ पे इस एमसीपीसीबी को 300 मिली एम्पियर जो करंट है, मैक्सिमम करंट 300 मिली एम्पियर चाहिए। तो यहाँ पे इस तरह की एमसीपीसीबी को अगर हम इस तरह के ड्राइवर में लगा के अगर ग्लो कराएंगे तो प्रॉपरली ब्राइटनेस नहीं आएगी, ये आप क्लियर समझ लीजिए। तो इसको भी हम इस ड्राइवर को इस एमसीपीसीबी में यूज करेंगे तो बल्ब जो है प्रॉपरली ब्राइटनेस नहीं देगा। ये एमसीपीसीबी 27 वाट या 25 वाट के एलईडी बल्ब में यूज होती है, तो यहाँ पे एलईडी बल्ब हमारा प्रॉपरली ब्राइटनेस के साथ ग्लो नहीं होगा। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब यहाँ पे मैं अभी आपको टेस्ट करके भी दिखाऊंगा। तो ये जो ड्राइवर है, ये ड्राइवर अगर आपको यूज़ करना है, मान लिया आपको इसको इस्तेमाल करना है और एसएमडी जो है दो दो पैरेलल में है, तो दो दो पैरेलल में अगर होंगी तो वहां पे ऐसे दो ड्राइवर आपको जोड़ने पड़ेंगे। दो ड्राइवर जोड़ेंगे कैसे? फेस और न्यूट्रल के तार आपस में आप दोनों ड्राइवर के जोड़ लेंगे, और यहाँ पे जो हमारा आउटपुट वाला है वायर्स रेड रेड के साथ और ये व्हाइट व्हाइट के साथ जोड़ देंगे, तो पैरेलल जुड़ गया। फिर यहाँ पे जो एमसीपीसीबी है जिसमें दो एसएमडी आपस में पैरेलल में है, ग्रुप वाइज आपस में सीरीज में जुड़ी है, तो उसमें आप इसको जोड़ पाएंगे और प्रॉपरली ब्राइटनेस जो है वो एलईडी बल्ब देने लगेगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको और मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे ये आप ड्राइवर देख पा रहे हैं, ये जो ड्राइवर तीन ड्राइवर हैं जिनमें दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर हैं, ये बेहतर है इससे। आप अगर इसको यूज कर रहे हैं तो इसका जो मिली एम्पियर करंट है वो कम ज़्यादा होता है, फ्लक्चुएट होता है, प्रॉपरली ये करंट जो है उसको कांस्टेंट करंट जो है आउटपुट नहीं करता है। यहाँ पे आउटपुट करंट जो है शुरुआत में ये थोड़ा सा ज़्यादा देता है, बाद में धीरे धीरे कम करता है। तो यहाँ पे इसका आउटपुट करंट शुरू में लगभग 122 मिली एम्पियर होता है, जो कि हमारी एमसीपीसीबी जो कि जैसे 9 वाट की एमसीपीसीबी है, इसमें अगर इसको हम यूज़ करते हैं तो हमारी एमसीपीसीबी खराब होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस तरह का ड्राइवर आप यूज़ करते हैं तो इस तरह का ड्राइवर आप जो डेढ़ सौ मिली एम्पियर वाली एमसीपीसीबी है उसमें आप यूज़ करें, थोड़ी सी ब्राइटनेस कम होगी लेकिन हमारा बल्ब जो है जल्दी खराब नहीं होगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। फिर इसके बाद अब ऐसे ही अगर तीन एसएमडी आपस में ग्रुप बना के पैरेलल में और फिर सीरीज में बनाती है, जैसे ये वाली एमसीपीसीबी है। तो इसमें अगर आप इसको दो पैरेलल जोड़ के ये ड्राइवर और आप इसमें इस्तेमाल करेंगे तो ये प्रॉपरली इसमें वर्क करेगा। तो यहाँ पे इस तरीके की दो ड्राइवर आप आपस में पैरेलल जोड़ लीजिए और इस तरह की एमसीपीसीबी में आप इस्तेमाल कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये जो कन्फ्यूजन है ये आपका क्लियर हुआ। अब मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी टेस्टिंग दिखा देता हूँ जिससे कि थोड़ा सा जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। बिल्कुल क्लियर करने की कोशिश में हूँ मैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम ये जो नाइन वाट वाली एमसीपीसीबी है इसमें इसको कनेक्ट करेंगे और हम यहाँ पे वाटेज जो है देखेंगे, करंट भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो करंट और वाटेज देखने के लिए मैं इसको जो है कनेक्ट कर देता हूँ। पॉजिटिव और निगेटिव का आपको ध्यान देना है। पॉजिटिव में रेड वायर और व्हाइट वाला वायर जो है ये निगेटिव में जोड़ना है। तो चलिए मैं इसको जोड़ लेता हूँ, फिर मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने ये जो ड्राइवर है इसको जोड़ दिया है यहाँ पे। पॉजिटिव इसका जो है एमसीपीसीबी के पॉजिटिव के साथ और निगेटिव को हमने एक यहाँ पे एलिगेटर क्लिप के साथ जोड़ा है और ड्राइवर का जो निगेटिव है उसको भी एक एलिगेटर क्लिप के साथ जोड़ा है, जिससे कि मैं इसका आउटपुट करंट जो है वो आपको यहाँ पे मेजरमेंट करके दिखा पाऊंगा। तो चलिए इस ड्राइवर में जो है हम सप्लाई देते हैं और इस एलईडी बल्ब को देखते हैं कि ये एलईडी बल्ब जो है ए, कैसा ग्लो करता है। साथ ही ये देखेंगे कि ये करंट जो है कितना आउटपुट करता है, ये ड्राइवर जो है कितना करंट हमारी एमसीपीसीबी को देगा। तो यहाँ पे चलिए मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। पावर मीटर जो है यहाँ पे लगा हुआ है, वोल्टेज जो है दो सौ चालीस आ रहा है, वाटेज जो है हम यहाँ पे देख पाएंगे। तो मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ और इसमें सप्लाई जो है वो मैं देता हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है और ये जो एमसीपीसीबी है ये अभी ग्लो नहीं कर रही, लेकिन जब हम ये दोनों वायर जो है इनको कनेक्ट करेंगे तो ये ग्लो करने लगेगी। तो यहाँ पे हम जो करंट है वो भी मेज़र करेंगे। मैं यहाँ पे वाटेज जो है वो आपको दिखा देता हूँ। वाटेज आप जो मीटर है उसमें देख पाएंगे कि ये कितने वाट जो है दे रहा है हमारी एमसीपीसीबी में, करंट कितना दे रहा है ये तो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। पहले आप यहाँ पे वाटेज देख लें कि ये ग्यारह दशमलव चार छः धीरे धीरे डाउन होता जाएगा, ये धीरे धीरे डाउन होगा। ये लगभग ग्यारह वाट जो है जो है टोटल करंट कंज्यूम कर रहा है। अब यहाँ पे हम इस अपने मल्टीमीटर से इसका करंट जो है इसको मेज़र कर लेते हैं। मैं यहाँ पे मल्टीमीटर को जो है करंट मेजरमेंट वाले सेक्शन में लगा देता हूँ, जिससे कि हम इसका करंट जो है मेज़र कर पाएंगे। यहाँ पे मैंने करंट मेजरमेंट वाले में लगा दिया है और अब हम इसका करंट जो है वो देख पाएंगे कि ये कितने मिली एम्पियर करंट जो है हमारी एमसीपीसीबी को दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे लगभग एक सौ बीस मिली एम्पियर करंट जो है वो हमारी एमसीपीसीबी में जा रहा है। तो एक सौ बीस मिली एम्पियर करंट इस ड्राइवर ने हमारे एमसीपीसीबी को दिया। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये ड्राइवर अगर हम इस तरह की नाइन वाट की एमसीपीसीबी में यूज़ करते हैं तो ये ड्राइवर हमारी एमसीपीसीबी को जल्द ही ख़राब कर देगा, हमारा बल्ब जल्द ही ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये करंट शुरू में जो है थोड़ा ज़्यादा देता है, बाद में कम कर देता है। लेकिन ये इसकी बहुत बड़ी कमी है। इस तरह की कमी हमारे ड्राइवर में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो एस एम डी एल ई डी है ये बहुत ही सेंसिटिव कंपोनेंट है इलेक्ट्रॉनिक्स का, और इसको अगर करंट ज़्यादा मिलेगा तो ये जल्द ही ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे ये ड्राइवर जो है हमने देख लिया। अब मैं दूसरा ड्राइवर भी आपको कनेक्ट करके यहाँ पे दिखाऊंगा। सारी कैलकुलेशन जो है मैं ऊपर यहाँ पे आपको दे देता हूँ, जिसको आप देख पाएंगे। तो इस ड्राइवर की कैलकुलेशन भी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। अब हम दूसरा जो ड्राइवर है उसको इसमें लगा के और फिर मेजरमेंट करते हैं। तो मैं दूसरा ड्राइवर इसमें लगा लेता हूं, तब तक के लिए मैं वीडियो जो है पॉज कर देता हूं।
तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने दूसरा ड्राइवर जिसमें दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर हैं, ये वाला ड्राइवर जो है हमने कनेक्ट कर दिया है। और अब हम इसका मिली एम्पियर भी देखेंगे और साथ ही इसके कंजम्पशन वाट जो है टोटल कितने वाट कंज्यूम कर रहा है वो देखेंगे। तो यहाँ पे मैं जो मिली एम्पियर है वो आपको यहाँ पे मल्टीमीटर में दिखाऊंगा और साथ ही मैं इसमें सप्लाई जो है वो दे देता हूँ। तो यहाँ पे सप्लाई देने के लिए हमें क्या करना है कि इसको अपने पावर मीटर से कनेक्ट करना है, जिससे कि हम वहाँ पे वाटेज भी देख पाएंगे। तो इस तरीके से मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मैं इसको कनेक्ट कर रहा हूँ और आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मिली एम्पियर जो है ये 107 मिली एम्पियर जो करंट है वो हमारे MCPCB को दे रहा है। और यहाँ पे आप वाटेज देखेंगे तो ये 10 वाट के अबाउट हमारा जो है टोटल कंजम्पशन जो है पावर कंजम्पशन 10 वाट के करीब ये कर रहा है। तो यहाँ पे ये 10 वाट जो है ये लगभग 10 वाट रहेगा और इससे ज़्यादा ये डाउन नहीं होगा, क्योंकि ये ड्राइवर जो है उससे ज़्यादा एफिशिएंट है। तो यहाँ पे आपने करंट जो है वो देख लिया है 107 या 6 के अबाउट इस समय है। ये थोड़ा थोड़ा धीरे से डाउन करेगा और उसके बाद ये लगभग हंड्रेड मिली एम्पियर पे बिल्कुल प्रॉपरली, फिर उससे ज़्यादा डाउन नहीं होगा। तो यहाँ पे ये ड्राइवर जो है उससे ज़्यादा एफिशिएंट है और उससे ज़्यादा बेहतर काम करेगा। MCPCB हमारी पहले से ज़्यादा सुरक्षित रहेंगी। तो चलिए अब हम क्या करते हैं कि अब हम दूसरा वाला ड्राइवर जो है उसको भी टेस्ट करते हैं। दो ड्राइवर और टेस्ट करने के लिए हैं, उनको हम टेस्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने जो दूसरा ड्राइवर है उसको भी कनेक्ट कर दिया है और अब हम इस ड्राइवर को भी जिसमें MOB और फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगी है इस ड्राइवर को भी टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा और हम क्लियर हो जाएंगे, सभी चीज़ें हमारे जो है माइंड में सेट हो जाएंगी, जिससे कि हमें कन्फ्यूजन जो है वो नहीं रहेगा। तो चलिए मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ। आप यहाँ पे मिली एम्पियर जो है उनको भी देख पाएंगे और साथ ही कंजम्पशन जो है टोटल कंजम्पशन कितने वाट हो रहा है ये भी देख पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि लगभग टेन वाट के करीब ये भी ड्राइवर जो है वो हमारी टोटल कंजम्पशन दिखा रहा है और यहाँ पे मिली एम्पियर जो है 107 मिली एम्पियर के अबाउट ये दिखा रहा है। तो यहाँ पे ये ड्राइवर पहले जो हमने ड्राइवर टेस्ट किया था उसके लगभग समान है। तो चलिए अब हम तीसरा जो ड्राइवर है उसको भी देख लेते हैं, क्योंकि उसके संबंध में भी कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने ये ड्राइवर भी जो है इसमें कनेक्ट कर लिया है और इसके भी टोटल कंजम्पशन और साथ ही मिली एम्पियर जो है आउटपुट के वो हम देख पाएंगे कि कितने मिली एम्पियर ये आउटपुट दे रहा है। तो यहाँ पे इसको भी हम कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस तरीके से मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ, जिससे कि आप जो है इसका टोटल कंजम्पशन देख पाएंगे। नाइन वाट की हमारी MCPCB है, टोटल जो वाटेज कंजम्पशन है वो 8.92 दिखा रहा है और यहाँ पे मिली एम्पियर जो है कितने मिली एम्पियर MCPCB को दे रहा है, ये 100 मिली एम्पियर MCPCB को हमारे दे रहा है। तो ये जो चौथा ड्राइवर है ये सबसे बेस्ट है हमारी इस तरह की 100 मिली एम्पियर वाली SMD के लिए। तो यहाँ पे इस तरह की MCPCB जो कि 100 मिली एम्पियर की है उसके लिए सबसे सुटेबल ड्राइवर हमने देख लिया कौन सा है, हमारा ये वाला ड्राइवर है, आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह का अगर ड्राइवर आप एलईडी बल्ब में यूज़ करेंगे तो एलईडी बल्ब की लाइफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहेगी। हालांकि ये जो ड्राइवर हमने यूज़ किया था ये भी ड्राइवर काफ़ी ठीक था और ये वाला ड्राइवर जो है ये भी काफ़ी ठीक था। चूँकि ये जो दोनों ड्राइवर हैं इनमें दो इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर थे तो ये जो करंट आउटपुट है वो भी बिल्कुल एक्यूरेट दे रहे थे, लगभग 107 106 मिली एम्पियर के करीब, जो कि लगभग सही था हमारे इस तरह की MCPCB के लिए। तो इस वीडियो के माध्यम से आपने ये जो यूनिवर्सल ड्राइवर हैं इनको आपने देखा कि ये कितने मिली एम्पियर करंट जो है आउटपुट करते हैं और ये ड्राइवर जो है, ये ड्राइवर अगर आप यूज़ करते हैं तो इस तरह का ड्राइवर जो है ये उतना बेहतर नहीं है। लेकिन अगर आप ग्रुप वाली MCPCB में इसको यूज़ करते हैं, जहाँ पे कई सारी एसएमडी जो है आपस में ग्रुप में है, वहाँ पे आप इसको यूज़ करते हैं। तो कैलकुलेशन करके आप इसको यूज़ कर सकते हैं। टोटल मिली एम्पियर जो है उससे कुछ कम रहे तो हम इस ड्राइवर को यूज़ कर पाएंगे। बाकी आपका कोई क्वेश्चन हो, आपका कोई सजेशन हो तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझसे साझा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.